जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। हिंदू धर्म में किसी भी एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन विशेष रूप से विष्णु भगवान की पूजा की जाती है और उन्हें भोग अर्पित किया जाता है, जिससे पूरे साल उनकी कृपा दृष्टि बनी रहती है। इन सभी में से विशेष है देवशयनी एकादशी की तिथि। यह तिथि आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष में मनाई जाती है और इस दिन व्रत उपवास करने का विधान है। किसी भी आध्यात्मिक गतिविधि के लिए यह तिथि अत्यंत ही शुभ मानी जाती है। जैसे इस दिन कई लोग घर में विशेष पूजा पाठ और सत्यनारायण की कथा भी करते हैं। इस साल देवशयनी जो एकादशी है वो 29 जून को मनाई जाएगी। इस दिन यदि आप अपनी राशि के अनुसार कुछ विशेष उपाय आजमाएंगे तो आपके जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति आप करवा सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि आपको अपनी राशि के अनुसार कौन-कौन से उपाय देवशयनी एकादशी के दिन करने चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि का जो स्वामी है वो मंगल है, जिसे ऊर्जा का ग्रह माना जाता है। यदि आप देवशयनी एकादशी के दिन लाल वस्त्रों में भगवान विष्णु की पूजा करें और उन्हें उनकी पसंद की चीज़ें और भोग अर्पित करें तो आपके जीवन में खुशहाली बनी रहेगी। इस दिन आप तिल और लाल वस्त्र का दान जरूर से करें। वृषभ राशि के लोग यदि इस दिन भगवान विष्णु का पूजन माता लक्ष्मी के साथ करेंगे और भोग में मखाने की खीर चढ़ाएंगे तो उनकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं। इस दिन आप किसी भी सफ़ेद मिठाई का दान कर सकते हैं। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए देवशयनी एकादशी के दिन मंदिर में घी का दीपक जलाना अत्यंत ही शुभ होगा। यदि आप इस दिन घर के मुख्य द्वार पर भी घी का दीपक जलाएंगे तो घर में सदैव समृद्धि बनी रहेगी और इस दिन आप वस्त्रों का भी दान कर सकते हैं। कर्क राशि के लोग यदि देवशयनी एकादशी के दिन घर में लौंग कपूर जलाएंगे तो घर में सभी नकारात्मक ऊर्जाएं दूर हो जाएंगी और इस दिन आप किसी को भी नारियल का दान कर सकते हैं। सिंह राशि के लोग इस दिन तुलसी की विशेष रूप से पूजा करें। यदि आप इस दिन तुलसी की आरती करेंगे और उन्हें लाल चुनरी चढ़ाएंगे तो यह आपके लिए अत्यंत ही शुभ रहेगा। कन्या राशि वाले लोगों के लिए पीले वस्त्रों में विष्णु जी की पूजा अगर आप करेंगे तो आपको विशेष फलों की प्राप्ति होगी। इस दिन आप विष्णु जी को पीले फूल चढ़ाएं। इसके साथ ही यदि आप पीले अनाज का दान करेंगे तो आपको ये बेहद ही फलदायी रहेगा। तुला राशि के लोग यदि इस दिन गरीबों को दान में जरूरत की चीजें देंगे तो उनके सभी कष्ट दूर हो सकते हैं। इस दिन भगवान विष्णु को भोग में पीली चीजें चढ़ाएं। वृश्चिक राशि के लोग इस दिन घर में ईशान कोण में दीपक जलाएंगे तो शुभ फलों की प्राप्ति होगी और इस दिन माता लक्ष्मी को सिंदूर और भगवान विष्णु को हल्दी आप जरूर से चढ़ा लें, ये आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। धनु राशि के लोग यदि देवशयनी एकादशी के दिन सूर्य को अर्घ देंगे और सूर्य के मंत्रों का जाप करेंगे तो उनकी मनोकामनाओं की पूर्ति हो सकती है। इस दिन आप सरसों के तेल का दान कर सकते हैं। मकर राशि के लोग यदि इस दिन अनाज का दान करेंगे तो उन्हें सभी पापों से मुक्ति मिल सकती है। आप इस दिन यदि भगवान विष्णु को पीली चीजें चढ़ाएंगे तो आपके घर में समृद्धि बनी रहेगी। आप दान अपनी क्षमता के अनुसार कर सकते हैं। दान का ये मतलब नहीं होता है कि आप भर भर के या बहुत सारा दान करें। आप दान में थोड़ा सामान भी दे सकते हैं जो आपकी क्षमता में आए।
कुंभ राशि के लोगों के बारे में जान लेते हैं। कुंभ राशि के लोग यदि देवशयनी एकादशी के दिन चीनी का दान करेंगे तो इनको बहुत लाभ होगा। इस दिन एकादशी की कथा का पाठ जरूर से कर लें, ये बेहद ही शुभ माना जाता है और इससे घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। मीन राशि वाले लोगों को इस दिन चावल खाने की सलाह नहीं दी जाती। इस दिन आप चावल बिल्कुल भी ना खाएं। यदि आप इस दिन चावल का दान करेंगे तो यह आपके लिए बेहद ही शुभ रहेगा। यदि आप देवशयनी के दिन यहाँ बताए गए ये उपाय आजमाएंगे तो आपको बेहद ही लाभ होगा और घर की सुख शांति और समृद्धि बनी रहेगी। ये उपाय आपको छोटे लगते होंगे लेकिन इनके जो असर है वो बहुत ही चमत्कारी होते हैं। तो इन उपायों को आपको एक बार से आजमा के राशि के अनुसार ज़रूर से देख लेना चाहिए। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्ण।